Namaskar Doston, स्वागत है आपका arup Talk में। मैं हूं अरूप, आपका दोस्त, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आपके कंप्यूटर में जो भी आपने अपना इंपॉर्टेंट पर्सनल फाइल्स रखे हुए हैं उनके सेफ्टी के ऊपर। अगर दोस्तों आपका कंप्यूटर बहुत सारे लोग यूज करते हैं तो ऐसे में आपका जो भी इंपॉर्टेंट फाइल्स है उसका सेफ्टी रेटिंग की अगर बात करें तो वो हो जाता है कंप्लीट जीरो यहाँ पर, क्योंकि आप अपने फाइल्स को किसी ना किसी ड्राइव में एक्सेस रख, किसी ना किसी ड्राइव में स्टोर रखोगे और जो भी व्यक्ति आपका कंप्यूटर को यूज करेगा उसके पास आपके कंप्यूटर के सारे ड्राइव की एक्सेस होगी, वो किसी भी ड्राइव में एंटर कर जाएगा, आपके इंपॉर्टेंट फाइल्स को ये यूज कर लेगा। आप अगर नहीं चाहते हैं अपनी किसी भी इंपॉर्टेंट फाइल्स को किसी भी व्यक्ति के साथ शेयर करना, तो ऐसे में आज इस वीडियो को आप कंप्लीट एंड तक देखिए, बहुत ही मजेदार वीडियो होने वाली है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने कंप्यूटर के किसी भी पर्टिकुलर ड्राइव को password से लॉक कर सकते हैं। एक बार अगर आपने अपने ड्राइव को password से लॉक कर दिया, उसके बाद जिस भी व्यक्ति के पास वो password होगी वो उस पर्टिकुलर ड्राइव को ओपन कर पाएगा। तो आप अपने इंपॉर्टेंट फाइल्स को सारा उस ड्राइव में रख दीजिए, ड्राइव को password से लॉक कर दीजिए और password किसी को मत बताइए। तो कैसे वो password आप दे सकते हैं उसके लिए आपको इस पूरे वीडियो को एंड तक देखना पड़ेगा। तो वीडियो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है, चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले दोस्तों आप सभी से मेरा एक रिक्वेस्ट है, प्लीज दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और हाँ, वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको आ जाना है अपने कंप्यूटर के दिस पीसी में। दिस पीसी में आने के बाद जिस भी ड्राइव को आप लॉक करना चाहते हैं उस ड्राइव पे आपको राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगी टर्न ऑन bitloker, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे एक छोटा सा विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलेगी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं सबसे ऊपर वाला। जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर टिक कर दिया, उसके बाद फिर हमें यहाँ पर अपनी password एंटर करनी होगी, जिस password से हम अपने ड्राइव को लॉक करना चाहते हैं उस password को फिर आपको रिटाइप करनी है, जिससे वो password आपका यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा। तो चलिए इस password को मैं यहाँ पर फिर से रिटाइप कर लेता हूँ। देन दोस्तों आपको नीचे यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलेंगे, सबसे पहला है नेक्स्ट, आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे आपने नेक्स्ट पे क्लिक किया, अब आपके सामने जो स्क्रीन आया दोस्तों, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिल रहा है, save to Microsoft account, save to USB flash drive, save to a file और प्रिंट द रिकवरी फाइल। ये जो स्क्रीन है दोस्तों, यहाँ पर मान लीजिए कि आपने जो password दिया है, अगर इन केस कभी फ्यूचर में आप उस password को भूल जाते हैं तो फिर आप अपने उस पर्टिकुलर ड्राइव को जिसको आपने लॉक किया है उसको अनलॉक कैसे करेंगे। तो उसको अनलॉक करने के लिए यहाँ पर आपको कुछ रिकवरी कीज मिलता है। अगर इन केस कभी अगर आपने उस password को भूल गया तो फिर आप इस रिकवरी की का यूज करके अपने उस ड्राइव को, लॉक ड्राइव को ओपन कर सकते हैं। मैं यहाँ पर save to a file choose करूंगा। जैसे इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे दोस्तों, अब इस रिकवरी की को हमें सेव करने का ऑप्शन आ गया। याद रखिए दोस्तों, इस रिकवरी की को हमें सेव करना है किसी और ड्राइव में, जिस ड्राइव को हम लॉक कर रहे हैं वहां पे हमें इसे सेव नहीं करना है, इसे हमें किसी और ड्राइव में सेव करना है। तो चलिए इसे हमने यहाँ पर सेव कर लिया डेस्कटॉप में। देन दोस्तों हमें यहाँ पर नेक्स्ट पे फिर से क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया, अब हमारे सामने यहाँ दो ऑप्शन आ जाएगी। सबसे पहला है इनक्रिप्ट यूज डिस्क स्पेस ओनली और नीचे मिलेगी इनक्रिप्ट एंटायर ड्राइव। देखिए दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पर डी ड्राइव को लॉक करने के लिए जा रहा हूं, यहाँ पर दोस्तों 39.6 जीबी मेरा फ्री है और बाकी रेस्ट जो है वो यूज हो गया है। अगर दोस्तों मैं सबसे ऊपर वाला अगर ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूं तो क्या होगा कि जितने स्पेस पे मेरा फाइल्स है उतने स्पेस को ये इनक्रिप्ट करेगा और जो स्पेस मेरा खाली है उसको इनक्रिप्ट नहीं करेगा। और नीचे वाला दोस्तों जो ऑप्शन है, अगर हम नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो हमारा पूरा का पूरा एंटायर ड्राइव जो है यहाँ पर इनक्रिप्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम नीचे वाले ऑप्शन को ही चूज करने वाले हैं। देन दोस्तों हमें फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर दो ऑप्शन हमें और मिल जाती है, तो हम ऊपर वाले ऑप्शन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। देन हमें यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर हमें ऑप्शन मिल रही है, एक बटन मिल रही है स्टार्ट इनक्रिप्टिंग, इस पे हमें क्लिक करना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अब इंक्रिप्शन होना यहाँ पर शुरू हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब हमें अपने कंप्यूटर को एक बार रीस्टार्ट करना है। तो उसके लिए दोस्तों चलिए हम चलते हैं अपने पावर ऑप्शन में और यहाँ पर हम अपने कंप्यूटर को एक बार रीस्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे दोस्तों हमारा कंप्यूटर यहाँ पर रीस्टार्ट हो जाता है, अब दोस्तों अगर हम अपने कंप्यूटर के उस ड्राइव को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो देखिए यहाँ पर उस ड्राइव को हम एक्सेस नहीं कर पाएंगे। हमें password देनी होगी तभी हम इस ड्राइव को ओपन कर पाएंगे। बिना password दिए हुए इस ड्राइव को हम एक्सेस नहीं कर सकते हैं। अब दोस्तों अगर हम यहाँ पर अगर करेक्ट password एंटर कर देते हैं, उसके बाद फिर अगर हम अनलॉक पे क्लिक करते हैं तो फिर हमारा ये ड्राइव ओपन यहाँ पर हो जाएगा। ये अनलॉक हो गया। अब डबल क्लिक जैसे ही करेंगे तो इस ड्राइव को हम यहाँ पर ओपन कर सकते हैं। तो अब दोस्तों अगर आप अपने लॉक ड्राइव के password को यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जाना है कंट्रोल पैनल में, और कंट्रोल पैनल में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगी, वो है bitloker drive इंक्रिप्शन। इस पर आपको जाना है। उसके बाद जिस भी ड्राइव को आपने लॉक करके रखा हुआ है उस ड्राइव पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जाना है अनलॉक में। अनलॉक में जाने के बाद फिर आपको यहाँ पर आपकी password को एंटर करनी पड़ेगी, जो भी password देके आपने इस अपने ड्राइव को लॉक किया है। एक बार दोस्तों आपने अपने ड्राइव को यहाँ पर अनलॉक कर दिया, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगी टर्न ऑफ bitloker. आपको इस टर्न ऑफ bitloker वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे उसके बाद आपके सामने पॉपअप आ जाएगी, यहां से आपको टर्न ऑफ bitloker वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आपने क्लिक कर दिया, अभी आपका ड्राइव जो है वो डिक्रिप्ट हो गया। तो इस तरह से दोस्तों आप bitloker का यूज करके अपने कंप्यूटर के किसी भी ड्राइव को password से लॉक कर सकते हैं और जो भी आपका इंपॉर्टेंट फाइल्स है उनको आप सिक्योर कर सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो को नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताएं। अगर वीडियो आपको पसंद है तो इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल को दोस्तों अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। तो मिलता है दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक bye bye and take care.